हाई एवरिवन एक बार फिर से स्वागत है लक्समीज किचन में एक नई वीडियो के साथ तो फ्रेंड्स आज हम बना रहे हैं हरे टमाटर की बहुत ही खटी मेठी सब्जी तो सबसे पहले मैंने यहां पर यहां पांस इच्छे टमाटर ले लिए हैं और यह देख सकते हैं ब मुझना पर लागा उसको मैंने फिर लेशा को मैंने ते टमाटर को हमने लम्बे पिसे में कट लिए प्याज को भी लंबे पिसे डंच कर लिए अब चलते हैं गश्य के तरफ गैस पर मैंने एक कड़ाके अंदर ओल चैड़ा दिए हैं पहले से घड़ा है तो फ्रेंड्स आ तो प्रेंड से आप जरूर सी तरीके का मसाला ट्राइब कीजिए और बोगती ट्रीश वनती है इस तरीके से तो अभी आप देख सकते हैं अच्छा सामारा गरम हो हो चुका है और हमारी सब्सक्राइब तो आप देख सकते हैं हमारा अच्छा सा गरम हो चुका है अब मैंने से जो प्याज को लंबी लंबी पीसिस में कटके था हूँ प्याज और साथ ही में हरी मिर्ची को इसके अंदर डाल देंगे तो फ्रेंड से बहुत ही चैश्टी सब्जी बनती है और इस सब्जी को अगर हरी टमाटर इस वक्त बहुत ज़्यादा मिल जाते हैं क्योंकि काफी गरों में यह टमाटर उगाए भी जाते हैं तो यह बहुत ही अच्छी सब्जी बनती है और आप जुरूर ट्राय किजिएगा जब भी आपका सब्जी खाने का मन ना करे तो आप इस तरह के कि हरी और आप आप देख सकती हैँ भी ंश्या इसको मिक्स कर लें और और मिक्स कर दो से तीन मिन तक इसके अज कर्दे करते रहें कि क्या तो सब्जी में हमें पानी वगयरा की बिल्कूल भी जरूरत नहीं क्योंकि टमाटर के अंदर चुदी पानी बहुत है और और इसमें डालेंगे कुछ मसाले तो मसालों के अंदर पहले निए वे जिसी मशों का देक तो मorian में अड़्यर्म कर दरको प्लातर यदर में अधर हो तो त्यायर्म सकते हैं यह थिर में अच्छी सब्जी बनकर त्यार होती है और बहुत ही टेश्टी लगती है तो यहां पर हल्दी पाउडर हमने आदा टेबल स्पून के क्रीब डाल दिया है अब इन सारी चीजों को अच्छा सा मिक्स कर देंगे और बड़िया सामारे इसका जो सब्जी का कलर वह आप देख सकते हैं कितन सब्जी बहुत ही टेश्टी लगती है और गर्मियों के मौसम में इस तरह की सब्जी बहुत ही बड़ा लगती है तो आप जरूर ट्राइ कीजिएगा और अगर आपको मेरी रेसी पे अच्छी लगे तो वीडियो पर लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा आप सब्जी क सब्जी कितना संधर अच्छी का देखने में कितन संधर लग रही है तो अब ने उसमें काफी देयर तक रहता है और बहुत ही अच्छी बनती है इसे सबजी और इसे की चोग खुस्पू आती है बहुत ही अच्छी आती है तो friends, देख सकते हैं सबजी का कलेर कितना सुदुरा चुक है सबजी हमारी तयार हो चुकी है अब हम गैस का फ्लेम करेंगे बंद और सब्जी को अलग बरतन में करेंगे सर्व तो आप देख सकते हैं सब्जी कितनी प्यारी लगी रखाने में तो बहुत ही टेस्टी बनी है तो जुरूर ट्राइ कीजिएगा अगर आपको मेरी रेसिप अच्छी लगे तो वीडियो पर लाइक, कमेट, शेयर जादर से जादर अपने दोस्तों में, रेलेटरिव में मेरे चैनल को शेयर कीजिए तो ये देखें फ्रेंड्स कितनी अच्छी सी अराम से सब्जी बनकी इसमें हमने पाने का बिल्कुल भी व्यूज़ ने किया तो फ्रेंड्स सब्जी बनकर त्यार हो चुकी है और आप भी इस तरे गए कि सब्जी जरूर ट्राइ किजिएगा और कमेट बॉक्स में मुझे लिख कर बताईएगा कि आपको आज के जो हरे टमाटर की सब्जी है वो कैसी लगी तो देखिए फ्रेंड्स कितनी शानदार सी सब्जी हमारी त्यार हो चुकी है अब इसको हम अलग बरतन में डाल देते हैं और गैस का फ्लेम हमने कर दिया है बंद क्योंकि कडाई हमारी फूल गरम है भी तो इसमें देख सब्जी हमारी अराम से त्यार हो जाएगी लेकिन वैसे तो टमाटर वगरे अच्छे से सोब्ट हो चुके हैं अगर आपको थोड़ा बहुत लगे तो इसको आप थोड़ी सदेर और चला सकते हैं लेकिन सब्जी हमारी बिल्कुल रड़ी हो चुकी है और सब्जी का कलर भी बहुत सुंदर है गारनेस के लिए अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो पर लाइक जुरूर कीजिएगा और यह देखी फ्रेंट्स सब्जी हमारी एकदम रेड़ी हो चुकी है खाने के लिए बिल्कुल तयार है देखते हैं मूं में पानी आने वाली सब्जी है बिल्कुल खटी-कटी तो जुरूर ट्रा थैंक यू मिलते हैं एक ऐसी सिंपल सी और आसान सी रेसिपी के साथ लक्समीच की चन धन्यवाद बाई बाई